जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। आज की वीडियो में हम लेकर आए हैं आपके लिए यहाँ पर हिंदी साहित्य के बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन आंसर। तो वीडियो को पूरा अवश्य देखना है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की नोटिफिकेशन आपके यहाँ तक पहुँचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करना है और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। आज का अपने यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन क्या पूछा गया है, हिंदी निबंध का उत्कर्ष काल है। तो हिंदी निबंध का जो उत्कर्ष काल है क्या है? देखिए क्वेश्चन आपके पूछे गए ही क्वेश्चन है पिछली परीक्षा में आपके, और आपका यहाँ पर राइट आंसर है शुक्ल युग। तो शुक्ल युग विकल्प नंबर सी आपका राइट आंसर है। हिंदी निबंध का उत्कर्ष काल शुक्ल युग है। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर दो पूछा है, कविता क्या है, निबंध के लेखक कौन है? तो ये निबंध है और इसके जो लेखक हैं वह कौन है आपके लिए बताना है। कविता क्या है, निबंध के लेखक कौन है? तो आपका यहाँ पर क्वेश्चन नंबर दो का राइट आंसर है, क्या राइट आंसर? आचार्य रामचंद्र शुक्ल आपका विकल्प नंबर एक यहाँ पर सही आंसर होगा। आंसर अगर आपसे बनता है तो आप कमेंट में आंसर जरूर बताते जाएं। और क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर तीन पूछा है, कविता क्या है, निबंध के लेखक रामचंद्र शुक्ल हैं। ये क्वेश्चन आपका डबल हो गया है। क्वेश्चन नंबर चार आपसे यहाँ पर क्या पूछा गया है तो वह देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार आपका यहाँ पर दिया गया है, देखिए जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा 2017 में पूछा गया क्वेश्चन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह चिंतामणि के अब तक कितने भाग प्रकाशित हुए हैं? तीन, एक, दो या चार? ये चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। क्वेश्चन नंबर चार है और आपका सही आंसर है विकल्प नंबर सी, यानी कि इसके अभी तक तीन भाग जो है प्रकाशित हुए हैं चिंतामणि के, और आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह चिंतामणि और इसके तीन भाग अभी तक प्रकाशित हुए हैं। क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल के निबंध संग्रह का नाम क्या है? चिंतामणि है, आंसू, झरना या कामायनी? क्वेश्चन नंबर है अपना पाँच और चार विकल्प है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है, क्या होगा इसका सही आंसर? तो इसका सही आंसर विकल्प नंबर एक यानी कि चिंतामणि आपका सही आंसर है। चिंतामणि आपका सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर छह पूछा है, चिंतामणि किस निबंधकार का महत्वपूर्ण निबंध संग्रह है? तो ये क्वेश्चन आपका देखिए, ये क्वेश्चन आपका PGT 2010 में ये क्वेश्चन पूछा गया है और रामचंद्र शुक्ल आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विकल्प नंबर एक आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर है अपना यहाँ पर सात। क्वेश्चन नंबर सात पूछा है, धर्म की रसात्मक अनुभूति का नाम भक्ति है, उपरोक्त कथन आचार्य रामचंद्र शुक्ल के किस निबंध का अंश है? तो वह कौन सा निबंध है जिसका ये अंश है, ये कथन? श्रद्धा और भक्ति, लोभ और प्रीति, मानस की धर्मभूमि या कविता क्या है? तो क्वेश्चन नंबर सात का आपका जो सही आंसर है वह विकल्प नंबर बी यानी कि मानस की धर्मभूमि, विकल्प नंबर बी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर आठ क्या पूछा है, आठवां क्वेश्चन पूछा सुलोचना निबंध संकलन है, आचार्य रामचंद्र शुक्ल, बालकृष्ण भट्ट, भारतेंदु हरिश्चंद्र या जैनेन्द्र कुमार। तो क्वेश्चन नंबर आठ का सही आंसर बताइए, सुलोचना निबंध संकलन है किसका ये निबंध संकलन है?
तो क्वेश्चन नंबर आठ का राइट आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि भारतेंदु हरिश्चंद्र। भारतेंदु हरिश्चंद्र आपका विकल्प नंबर बी यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर नौ आपसे यहाँ पर पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर नौ क्या पूछा गया है? देखिए PGT 2015 में एक क्वेश्चन पूछा गया था कि सॉरी 2005 में कि निबंध संग्रह शब्दता के निबंधकार कौन है, ये आपके लिए बताना है। शब्दता के निबंधकार कौन है? तो क्वेश्चन नंबर नौ है और नौ का जो सही आंसर है विवेकी राय, धर्मवीर भारती, निर्मल वर्मा या विद्यानिवास मिश्र। तो आपका यहाँ पर सही आंसर है धर्मवीर भारती आपका राइट आंसर है। धर्मवीर भारती ने ठेले पर हिमालय, पसयंती, शब्दता आदि निबंध संग्रहों में आधुनिकता आंदोलनों पर विचार किया है। क्वेश्चन नंबर दस पूछा है अशोक के फूल निबंध संग्रह निबंध के रचयिता कौन है, किसके द्वारा रचित है, ये आपको बताना है। क्वेश्चन नंबर दस बताइए क्या होगा सही आंसर। अशोक के फूल निबंध रचित है, किसके द्वारा रचित है? तो आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर आपका बी यानी कि हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है। बिल्कुल सही, हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह पूछा गया है यहाँ पर अशोक के फूल निबंध की रचयिता कौन है? तो ये क्वेश्चन फिर से डबल हो गया, हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर है आपका बारह है, आलोक पर्व निबंध की रचनाकार कौन है? आलोक पर्व, आलोक पर्व निबंध की रचनाकार बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका यहाँ पर और आपका यहाँ पर राइट आंसर है क्वेश्चन नंबर बारह का क्या है राइट आंसर? विकल्प नंबर आपका यहाँ पर जो बी है वह सही आंसर होगा, हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका यहाँ पर सही आंसर है। 2011 में ये क्वेश्चन पूछा गया था। क्वेश्चन नंबर तेरह क्या पूछा गया है? तो देखिए क्वेश्चन नंबर तेरह यहाँ पर दिया गया है। देखिए ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर तेरह कि आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी को कौन सा निबंध संकलन इनमें से है? तो इनका निबंध संकलन बताना है अशोक के फूल, कल्पलता या कुटज या उपरोक्त सभी। तो आपके यहाँ पर क्वेश्चन नंबर तेरह है और तेरह का जो सही आंसर है वह आपका डी यानी कि उपरोक्त सभी। उपरोक्त सभी इनके निबंध संकलन है आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी के अशोक के फूल, कल्पलता, कुटज। क्वेश्चन नंबर आपका चौदह क्या पूछा है? नाखून क्यों बढ़ते हैं, ये निबंध ये जो है किस विधा की रचना है, किस विधा की रचना है ये बताना है। महत्वपूर्ण क्वेश्चन। एकांकी नाटक है, उपन्यास है, निबंध है या कहानी है? तो क्वेश्चन नंबर चौदह का जो सही आंसर है वह आपका विकल्प नंबर आपका बी यानी कि निबंध राइट आंसर होगा। निबंध आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। निबंध जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर है। नाखून क्यों बढ़ते हैं कि निबंधकार कौन है? गुलाब राय हैं, हजारी प्रसाद द्विवेदी हैं, श्याम सुंदर दास हैं या रामचंद्र शुक्ल हैं। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर बताइए क्या होगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह का राइट आंसर, नाखून क्यों बढ़ते हैं कि निबंधकार बताना है।
तो आपका यहाँ पर सही आंसर है हजारी प्रसाद द्विवेदी। हजारी प्रसाद द्विवेदी विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही, विकल्प नंबर बी राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर सोलह क्या पूछा है? क्वेश्चन नंबर सोलह पूछा है इनमें से कौन सा आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का निबंध नहीं है। देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, कल्पलता, अशोक के फूल, कुटज या कल्प वृक्ष। क्वेश्चन नंबर सोलह का सही आंसर क्या होगा? कौन सा वह निबंध है जो आचार्य हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का नहीं है? 2015 में एक आपका क्वेश्चन पूछा गया है TGT में, PGT में, और कल्प वृक्ष आपका सही आंसर होगा। कल्प वृक्ष आपका राइट आंसर है। रसज्ञ रंजन किस सुप्रसिद्ध निबंधकार की कृति है? रसज्ञ रंजन। तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का सही आंसर बताना है, क्या होगा राइट आंसर? चार विकल्प आपके यहाँ पर दिए गए हैं। रसज्ञ रंजन किस सुप्रसिद्ध निबंधकार की कृति है? तो क्वेश्चन नंबर सत्रह का आपका जो सही आंसर है वह है आपका विकल्प नंबर डी हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। हजारी प्रसाद द्विवेदी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही आंसर बताया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी जी का निबंध है। और अब अगला क्वेश्चन क्या पूछा गया है? तो अगला क्वेश्चन क्वेश्चन नंबर अठारह दिया गया है, यहाँ पर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर अठारह पूछा है कि निम्नलिखित निबंध संग्रह उनके लेखकों का युग युग में यहाँ पर गलत है, वह कौन सा है? वह युग में जो गलत है वह कौन सा है, यहाँ पर बताइए। क्वेश्चन नंबर अठारह का राइट आंसर। और आपका यहाँ पर सही आंसर है विकल्प नंबर बी यानी कि शब्दता प्रभाकर माचवी। शब्दता प्रभाकर माचवी ये जो है युग्म है, ये गलत है, तो विकल्प नंबर बी आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर आपका उन्नीस क्या पूछा गया है? तो उन्नीसवां क्वेश्चन पूछा गया है आपसे यहाँ पर कि निम्नलिखित निबंध संग्रहों को उनके लेखकों के साथ यहाँ पर सम्मिलित कीजिए कूट की सहायता से। तो कूट की सहायता से यहाँ पर सम्मिलित करना है, तो डायरेक्ट जो सम्मिलित किए गए हैं वह देख लेते हैं। आंसर देखिए, मैंने सिल पहुंचाई, इसके लेखक कौन है? ये निबंध संग्रह है और इसके लेखक हैं विद्यानिवास मिश्र। सुनो भाई साधु, सुनो भाई साधु, इसके कौन है? हरिशंकर परसाई। शिखरों के सेतु, शिखरों के सेतु के हैं शिव प्रसाद सिंह। और रस आखेटक, रस आखेटक के कौन है? कुबेरनाथ राय। इस प्रकार यहाँ पर आपकी ये सम्मिलित किए गए हैं। क्वेश्चन नंबर बीस आपसे पूछा है निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? असत्य कथन का चयन करना है। यहाँ पर चार विकल्प दिए गए हैं, बताइए असत्य कथन यहाँ पर आपका कौन सा होगा। क्वेश्चन नंबर बीस है, महत्वपूर्ण है और आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर सी, यानी कि कौन तुम फलवा बीनन हारी, विवेकी राय का निबंध है। ये कैसा है? असत्य है, तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर सही आंसर होगा, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर इक्कीस क्या पूछा गया है? तो क्वेश्चन नंबर इक्कीस यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर इक्कीस। देखिए क्वेश्चन नंबर इक्कीस पूछा है, बसंत आ गया है, बसंत आ गया पर कोई उत्कंठा नहीं, शीर्षक निबंध के लेखक बताना है, इनके लेखक का नाम क्या है यहाँ पर बताइए, कौन है इसके लेखक?
बसंत आ गया पर कोई उत्कंठा नहीं शीर्षक निबंध के लेखक का नाम है बाल मुकुंद गुप्त, विद्यानिवास मिश्र, प्रताप नारायण मिश्र या फिर इनमें से कोई नहीं। तो आपका सही आंसर है विद्यानिवास मिश्र। विद्यानिवास मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विद्यानिवास मिश्र आपका राइट आंसर विकल्प नंबर सी। क्वेश्चन नंबर 22 क्या पूछा गया है? मेरे राम का मुकुट भीग रहा है किसका दलित निबंध संग्रह है? दलित निबंध संग्रह, ललित निबंध संग्रह है, ये ललित निबंध संग्रह और किसका है? रामवृक्ष बेनीपुरी, विद्यानिवास मिश्र या फिर कुबेरनाथ राय या हरिशंकर परसाई। तो 22 का राइट आंसर है विकल्प नंबर सी यानी कि विद्यानिवास मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर होगा। विद्यानिवास मिश्र आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही आंसर बताया। ये क्वेश्चन फिर से यहाँ पर डबल हो गया है। और क्वेश्चन नंबर 24 यहाँ पर देख लेते हैं क्या पूछा गया है। इनमें से कौन ललित निबंधकार नहीं है? देखिए नहीं पूछा है आपसे यहाँ पर, नहीं में कौन हो जाएंगे बताइए। क्वेश्चन नंबर 24 है और 24 का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर यहाँ पर बी रामचंद्र शुक्ल आपका राइट आंसर है। बिल्कुल सही रामचंद्र शुक्ल जिन्होंने बताया है विकल्प नंबर बी, उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 24 का बी राइट आंसर है। 25वां क्वेश्चन क्या पूछा गया है? क्वेश्चन नंबर 25 यहाँ पर दिया गया है, देख लेते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सा निबंधकार ललित निबंधकार नहीं है। ललित निबंधकार नहीं है रामविलास शर्मा, विद्यानिवास मिश्र, कुबेरनाथ राय, हजारी प्रसाद द्विवेदी। 25 का सही आंसर बताइए, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका सही आंसर है यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आपका यहाँ पर देख लेते हैं कि कुबेरनाथ राय, विद्यानिवास मिश्र और हजारी प्रसाद द्विवेदी प्रतिष्ठित निबंधकार, ललित निबंधकार माने जाते हैं। रामविलास शर्मा ने आलोचनात्मक निबंध तो लिखे ही हैं पर ललित निबंधों की भी सृष्टि की है। तो यहाँ पर उपरोक्त सभी जो है सही आंसर होंगे क्योंकि यहाँ पर सभी माने जाते हैं, तो सभी जो विकल्प हैं वह सही उत्तर होंगे। क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर 26 है। 26 में पूछा गया है कि पत्रकारिता के स्तर से निबंध शैली को विकसित करने वाले प्रमुख लेखक कौन हैं? माखनलाल चतुर्वेदी, रामवृक्ष बेनीपुरी, शिवपूजन सहाय या गुलाब राय। तो 26 का सही आंसर होगा आपका यहाँ पर विकल्प नंबर सी यानी कि रामवृक्ष बेनीपुरी। तो विकल्प नंबर सी आपका यहाँ पर राइट आंसर है। ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है, बिल्कुल सही आंसर है। और क्वेश्चन आपका अगला क्या पूछा गया है, तो अगला क्वेश्चन यहाँ पर देख लेते हैं। देखिए अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, वंदे वाणी विनायकौ इनमें से किसका निबंध संग्रह है? रामवृक्ष बेनीपुरी का है, कन्हैयालाल मिश्र प्रभाकर, विवेकी राय या कुबेरनाथ राय। जीआईसी प्रवक्ता परीक्षा में ये क्वेश्चन आपका पूछा गया है। तो 27 का आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर यहाँ पर विकल्प नंबर 1 रामवृक्ष बेनीपुरी। रामवृक्ष बेनीपुरी आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर ए आपका राइट आंसर होगा। बाल मुकुंद गुप्त द्वारा रचित निबंध संग्रह का नाम बताइए। भारत मित्र, शिवसागर की चिट्ठियां, प्रज्ञा मित्र या शिव शंभू के चिट्ठी। क्वेश्चन नंबर 28 और 28 का सही आंसर है विकल्प नंबर डी शिव शंभू के चिट्ठी आपका सही आंसर है, शिव शंभू के चिट्ठी। क्वेश्चन नंबर उनतीस पूछा है शिव शंभू के चिट्ठी के लेखक कौन है, तो वही क्वेश्चन आपसे यहाँ पर घुमाकर पूछ लिया गया है। और TGT 2019 में 2009 में एक क्वेश्चन पूछा गया था, शिव शंभू के चिट्ठी बाल मुकुंद गुप्त इसके लेखक हैं। और यहाँ पर ये क्वेश्चन फिर से डबल हो गया, बाल मुकुंद गुप्त आपका राइट आंसर है। भौ निबंध के लेखक कौन है, क्वेश्चन नंबर इकतीस में आपके लिए बताना है। भौ निबंध के लेखक कौन है, तो आपका राइट आंसर है विकल्प नंबर डी राइट आंसर होगा प्रताप नारायण मिश्र आपका यहाँ पर सही आंसर है। प्रताप नारायण मिश्र ने जो है ये निबंध लिखा है, इसके लेखक हैं भौ निबंध की। क्वेश्चन नंबर आपका बत्तीस पूछा है, प्रताप नारायण मिश्र के निबंधों की प्रधान विशेषता है सरलता, गंभीरता, क्लिष्टता या विनोद प्रियता। क्वेश्चन नंबर बत्तीस का सही आंसर बताना है, महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछा गया है और आपका यहाँ पर सही आंसर है बत्तीस का डी यानी कि विनोद प्रियता आपका यहाँ पर सही आंसर है, विकल्प नंबर डी जिन्होंने बताया है उनका यहाँ पर सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आपका तैंतीस पूछा है, शिकार संबंधी रोचक निबंधों की रचनाकार कौन है। शिकार संबंधी रोचक निबंधों की रचनाकार बताना है आपके लिए क्वेश्चन नंबर तैंतीस में। श्री राम वर्मा है, श्रीकांत वर्मा है, श्री राम शर्मा है, इनमें से कोई नहीं है। तो तैंतीस का आपका जो सही आंसर है वह है आपका राइट आंसर विकल्प नंबर बी यानी कि श्री राम शर्मा आपका यहाँ पर सही आंसर है। श्री राम शर्मा आपका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। क्वेश्चन नंबर चौंतीस पूछा है, प्रसाद पंत मैथिली शरण नामक निबंध संग्रह किसका है। प्रसाद पंत और मैथिली शरण नामक निबंध संग्रह है रामवृक्ष बेनीपुरी का, अज्ञेय दिनकर मुक्तिबोध। तो क्वेश्चन नंबर आपका यहाँ पर चौंतीस है और चौंतीस का सही आंसर है आपका विकल्प नंबर सी दिनकर। दिनकर आपका यहाँ पर सही आंसर है, बिल्कुल सही दिनकर जिन्होंने बताया है उनका सही आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर पैंतीस पूछा है, अर्धनारीश्वर निबंध संग्रह की रचनाकार कौन है। तो क्वेश्चन नंबर पैंतीस का आपका जो सही आंसर होगा भाई क्या होगा, तो अर्धनारीश्वर निबंध संग्रह की रचनाकार पूछा है आपसे यहाँ पर, तो 35 का आपका सही आंसर होगा। 2018 में एलटी ग्रेड में क्वेश्चन पूछा गया था और आपका बी राइट आंसर है रामधारी सिंह दिनकर आपका यहाँ पर सही आंसर है। रामधारी सिंह दिनकर आपका राइट आंसर है। तो इस प्रकार अपनी यहाँ पर बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन कंप्लीट हुए। कैसा लगा ये वीडियो आप कमेंट में जरूर बताएं। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन दबाएं, ऑल पर क्लिक करें ताकि ऑल वीडियो की जानकारी आपके यहाँ तक पहुंचे। ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। कैसा लगा ये वीडियो कमेंट में जरूर बताएं। तो आज की वीडियो में बस इतना ही। सभी के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।